हर्याना के रोतक में 12 जून को भव्य राज्य स्तरिय समारो का आयोजन किया जाएगा जिसमें मुख्य मंत्री मनोहर लाल बतोर मुख्य अतिती शिर्कत भी करने वाले हैं वही कारे कर्मों की तैयारियां पूरी कर ली गई ये कारे कर्म सुबा 10 बजे से शुरू होगा संथ शिरूमनी कविर्दास जी की जैनती की उपलक्षे में 12 जून को रोतक की नई अनाज मंडी में भव्य राज्य स्तरिय समारो का आयोजन किया जाएगा जिसमें मुख्य मंत्री मनोहर लाल मुख्य अतिती के तोर पर शिर्कत करेंगे समारो के प्रती लोगों में काफे उत्साह नजर आ रहा है और लोगों को कारिक्रम के लिए निमंत्रण भी दिया जा रहा है समारो में अपनी भागीदारी सुनिशित करें वहीं ये कारिक्रम सुबह दस बजे से शिरू होगा कारिक्रम को लेकर सभी तयारियां पूरी कर ली गई है मुख्य मंत्री मनोहर लाल ने कहा कि संत महत्मा किसी समुदाय विशेस के नहीं बलकि समस्त समाज के लिए पत्प्रदर्शक होते हैं संत कभीर जी की वाने जीवन में आगे बढ़ाने की वरह दिखलाती है कभीर साहब जी ने दुनिया को मनवता और प्रेम का संदेश दिया उनका दिखाया मार घर पिढ़ी को भाईचारी और सद्भावना के साथ आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करता रहेगा इस कारेक्रम को लेकर प्रशासन की वोर से सभी अवर्शेक प्रवंध किये गए हैं संतों के बैठने के लिए भी सभी विवस्ताएं पूरी कर ली गई हैं इस समारोह में आने वाले लोगों के लिए लंगर और चलपान की भी विवस्ता की गई हैं कई संसाओं और विभागों की वोर से भी कई विवस्ताएं की गई हैं समारोह अस्तल के नस्दीक ही लगवग 6,000 गाड़ियों की पार्किंग की विवस्था की गई है। समारोह के लिए संगत की ओर से आउटर बाईपास से आवागमन किया जाएगा। ताकि शहर में यातायात बाधित्ता हो समारोह में आने वाली संगत अनाजमंडी की गेट नमबर एक से समारोह अस्तल में प्रवेश करेगी। दुरसल मुख्यमंत्री मनोहर लाल की सोच है कि सभी संत महापुरुषों की जयनती बड़े अस्तर पर आयोजित की जाए। इसी सोच को आगे बढ़ाते हुए प्रदेश सरकार की वोड़ से संत महापुरुष विचाज सम्माने उंप्रसार योजना की शुरुवात की गई है। इसके जरीए महानमी भूतियों की सिक्षाएं पुरे समाज में फैलाई जा रही है। ताकि संत कबीर दास जी के अलावा महर्शी कशिप महर्शी वालमिकी डॉक्टर भीम राव आमबेटकर और गुरु रविदास जी के जनती को भी राज्यस्तर पर मनाया चाता है।